हेलो दोस्तों, मैं मोहम्मद सरफराज, मेरे YouTube channel E-Learning With Durgesh पे आपका स्वागत है। आज हम भारत भूगोल सीरीज में भारत के अपवाह तंत्र के बारे में पढ़ेंगे और देखेंगे भारत में कौन सी नदी प्रवाहित होती है, उनकी लंबाई क्या है और उनका उद्गम स्थल क्या है और उनकी विशेषताएं क्या है। वर्तमान समय में एग्जाम में जो प्रश्न पूछे जाते हैं वहीं से संबंधित तथ्य को हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इस वीडियो को बताने से पहले मैं बता दूं कि भारत में कुछ प्रमुख नदी तंत्र है। जैसे आपका एक नदी तंत्र है सिंधु नदी तंत्र, एक सिंधु नदी तंत्र है। अगला आपका है गंगा नदी तंत्र और इसकी सहायक नदियाँ जो हैं, ये हो गया गंगा नदी तंत्र। उसके बाद आपका हो गया पूर्वी घाट की, मतलब अर्थात बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियाँ पूर्वी घाट की तरफ से, और एक है पश्चिमी घाट की नदियाँ जो आपका अरब सागर में गिरता है, और कुछ दक्षिण भारत की नदियाँ हैं अर्थात प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ। साफ साफ कहें तो हम प्रायद्वीपीय भारत की कुछ नदियाँ हैं। तो चलिए हम देखते हैं। तो हम सबसे पहले देखते हैं, तो यहाँ पे दिया हुआ है कि नर्मदा नदी प्रवाहित होती है। तो जो नर्मदा नदी है यह सतपुड़ा श्रेणी और विंध्यन श्रेणी के मध्य से प्रवाहित होती है। आगे देखते हैं, तिब्बत के पठार से निकलने वाली मुख्य नदियां हैं। तो तिब्बत के पठार से यांगजी नदी, वांगहो नदी, सिंधु नदी, सतलज नदी, ब्रह्मपुत्र नदी, मेकांग नदी और इरावदी नदी। इरावदी नदी म्यांमार की एक प्रमुख नदी है। आगे हम देखते हैं, संकोश नदी सीमा बनाती है। तो संकोश नदी असम और पश्चिम बंगाल के बीच सीमा निर्धारण करती है। यह एक प्राकृतिक सीमा बनाती है। भारत की वह नदी जो एस्चुरी बनाती है, तो नर्मदा और ताप्ती ऐसी नदियां हैं जो एस्चुरी का निर्माण करती हैं। इनके अलावा भी कुछ नदियां हैं जो एस्चुरी का निर्माण करती हैं, जैसे जुआरी और मांडवी नदी। आगे हम देखते हैं, अरब सागर में गिरने वाली नदी। तो अरब सागर में गिरने वाली नदी नर्मदा, ताप्ती, इसके अलावा अन्य नदियां भी हैं। आगे देखते हैं, अरब सागर सॉरी अमरकंटक से उद्गम होता है। तो अमरकंटक से नर्मदा नदी का उद्गम होता है। नर्मदा नदी पश्चिम की तरफ बहने वाली भारत की सबसे लंबी नदी है तथा अरब सागर में गिरने वाली भारत की सबसे लंबी नदी है। याद रखिएगा, पश्चिम की तरफ बहने वाली सबसे लंबी नदी है, न कि भारत की सबसे लंबी नदी है। आगे हम देखते हैं, आगे है राकस ताल से निकलकर हिमालय को काटकर सिपकिला दर्रा से होकर प्रवेश करने वाली नदी है, तो यह सतलज नदी है। आगे देखते हैं, सोन नदी का वास्तविक स्रोत है। तो सोन नदी का वास्तविक स्रोत है शहडोल जिलों जिले में सोनमुंडा।
आगे देखते हैं, दामोदर सहायक नदी है, तो दामोदर हुगली की सहायक नदी है। अगर हम देखेंगे तो गंगा उत्तराखंड से निकलती है, पश्चिम बंगाल में पहुंचती है, यह दो धाराओं में टूट जाती है। इसकी एक धारा पश्चिम बंगाल में हुगली के नाम से बहती है, एक चली जाती है बांग्लादेश में, और यहीं प्रायद्वीपीय भारत से दामोदर नदी आके हुगली नदी में मिल जाती है। इस प्रकार हुगली की सहायक जो है दामोदर नदी है। आगे हम देखते हैं, नर्मदा एवं तापी नदियों के मध्य स्थित है। नर्मदा और तापी नदी के मध्य स्थित है, तो नर्मदा और तापी नदी के मध्य सतपुड़ा स्थित है। सतपुड़ा के दक्षिण में तापी तथा सतपुड़ा के उत्तर में नर्मदा नदी प्रवाहित होती है। अध्यारोपित नदी है, तो याद रखिएगा चंबल नदी एक अध्यारोपित नदी है। सिंधु नदी जम्मू कश्मीर के जिस एकमात्र जिले से गुजरती है वह है, तो वह लेह है। लेह सिंधु नदी से, सॉरी, लेह से सिंधु नदी होकर प्रवाहित होती है, जो जम्मू कश्मीर का एक राज्य है। पर अक्सर प्रश्न पूछा जाता है कि सिंधु नदी के किस तट पे लेह है, तो याद रखिएगा यह तिब्बत से निकलकर पाकिस्तान होते हुए अरब सागर में गिरती है। तो ये हो गया हमारा सिंधु नदी। सिंधु नदी के उत्तर में, सिंधु नदी के उत्तर कह सकते हैं हम यदि, और या हम दाहिने साइड कह सकते हैं, तो जो यह है लेह या सिंधु के दाहिने साइड है। आगे देखते हैं हम, झेलम नदी निकलती है, तो झेलम नदी पीर पंजाल श्रेणी से निकलती है। श्रीनगर बसा हुआ है, तो श्रीनगर झेलम नदी किनारे बसा हुआ है, और झेलम नदी पाकिस्तान और भारत के बीच कुछ दूरी तक प्राकृतिक सीमा का निर्धारण करता है। आगे देखते हैं हम, अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में चंद्रभागा के नाम से जानते हैं, तो चिनाब नदी को हिमाचल प्रदेश में चंद्रभागा के नाम से जाना जाता है। चलिए आगे देखते हैं हम, आगे है बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां निर्माण करती है, तो बंगाल की खाड़ी में जो नदी गिरती है वो डेल्टा का निर्माण करती है, और अरब सागर में गिरने वाली नदियां ईश्वरी का निर्माण करती हैं। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है, तो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी गोदावरी है। अभी हम आगे देखेंगे कि इसकी लंबाई कितनी है। आगे हम देखते हैं, तुंगभद्रा एवं कृष्णा नदी के बीच का भाग है, तो यह रायपुर का दोआब क्षेत्र है। आगे देखते हैं, गंडक नदी को नेपाल में जाना जाता है, तो गंडक नदी को नेपाल में शालिग्राम के नाम से जाना जाता है। गंडक नदी को मैदानी भागों में जाना जाता है, तो इसे मैदानी भागों में नारायणी के नाम से जाना जाता है। सोन नदी निकलती है, तो सोन नदी अमरकंटक पहाड़ी से, नर्मदा और सोन दोनों नर्मदा और सोन दोनों नदियां अमरकंटक से निकलती है। एक नदी घाटी में बहती हुई अरब सागर में और एक नदी उत्तर की तरफ गंगा में आके मिल जाती है। आगे देखते हैं, सोन नर्मदा तथा महानदी निकलती है तो यह अमरकंटक से ही ये तीनों नदियां निकलती हैं। वह नदी जिसका उद्गम अमरकंटक से है तो यह नर्मदा नदी है, सोन नदी है। ठीक, आगे देखते हैं, हगेरी सहायक नदी है तो हगेरी तुंगभद तुंगभद्रा की सहायक नदी है। चलिए आगे हम देखते हैं, गंगा नदी की एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम मैदान से होती है तो वह गोमती नदी है, जो फुल्लर झील से इसका उद्गम होता है। गोमती नदी के किनारे उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ और पूरे भारत का सिराज हिंद, पूरे भारत का सिराज हिंद कहे जाने वाला मेरा जनपद जनपद जौनपुर गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है। जौनपुर शहर एक ऐसा शहर है, लंदन के बाद एक ऐसा शहर है जिसके बीचों बीच, शहर के बीचों बीच से कोई नदी प्रवाहित होती है। इसी प्रकार लंदन के बीचों बीच से टेम्स नदी प्रवाहित होती है और जौनपुर के बीचों बीच से गोमती नदी प्रवाहित होती है। आगे हम देखते हैं, भागीरथी निकलती है तो यह गोमुख उत्तरकाशी से निकलती है। वह नदी जिसका स्रोत हिमनदों से नहीं है तो वह अलकनंदा नदी है। भारतीय मरुस्थल की एक महत्वपूर्ण नदी है, भारतीय मरुस्थल की एक महत्वपूर्ण नदी लूनी है। यदि आप नदियों से संबंधित और विस्तृत अध्ययन करना चाहते हैं तो आप हमारे YouTube channel E-Learning With Durgesh पे जाकर वहाँ पे भारत भूगोल सीरीज़ खोलकर उसमें मैंने आपको खुद लाइव अलग-अलग नदियों के बारे में पढ़ाया गया है और बोर्ड पे सबका सचित्र वर्णन करके विस्तार पूर्वक उसे बताया गया है। आगे देखते हैं, हंसदेव, उंग तथा तेल सहायक नदियां हैं तो यह महानदी की सहायक नदी है। पोटवार पठार को अन्य किस नाम से जाना जाता है वह है तो दिल्ली रेंज, अरावली पर्वत का ही विस्तार है दिल्ली रेंज, जिसे पोटवार पठार के नाम से भी जाना जाता है। आगे देखते हैं, नर्मदा नदी का उद्गम होता है तो अमरकंटक मध्य प्रदेश से नर्मदा नदी का उद्गम होता है। यह प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है। चंबल घाटी के निर्माण के लिए कौन सा कारक उत्तरदायी है? तो चंबल नदी अवनालिका अपरदन के लिए उत्तरदायी है, क्योंकि नदियां इतना, वहां से नदियां इतना प्रवाहित हुई हैं कि उस पठार को, उस पठार को काट दी, जिसे हम अवनालिका अपरदन या बीहड़ या बीहड़ घाटी या बीहड़ खड्ड के नाम से जानते हैं। आगे हम देखते हैं, क्योंकि यहाँ पे दिया गया है, जैसा हमने बताया कुछ तंत्र है, जैसे सिंधु तंत्र, गंगा नदी तंत्र। इसमें हम देखेंगे कि सिंधु नदी तंत्र में पांच नदियाँ आती हैं। इसी पांच नदियों के कारण ही पंजाब को पंजाब नाम पड़ा है। पंजाब को पांच नदियों का देश, तो अर्थात उपनाम में देखेंगे तो पांच नदियों को देश अर्थात पंजाब। चलिए देखते हैं हम सिंधु नदी, इसका उद्गम स्थान मानसरोवर झील तिब्बत है, जिसकी कुल लंबाई 2880 किलोमीटर है।
सतलज नदी यह मानसरोवर झील झील के निकट राकस ताल से निकलती है। इसकी कुल लंबाई 1500 किलोमीटर है। झेलम नदी शेषनाग झील के समीप पीर पंजाल श्रेणी से निकलती है। इसकी लंबाई 725 किलोमीटर है। रावी नदी रोहतांग दर्रा कांगड़ा के पास से निकलती है, जिसकी कुल लंबाई 724 किलोमीटर 724 किलोमीटर है। ब्यास नदी रोहतांग दर्रा से निकलती है, जिसकी लंबाई 470 किलोमीटर है। और आगे हम देखेंगे गंगा नदी तंत्र। तो गंगा नदी तंत्र में बहुत सारी नदियाँ हैं, लेकिन हम कुछ प्रमुख नदियों के बारे में अध्ययन करेंगे। ब्रह्मपुत्र नदी, यह गंगा की एक सहायक नदी है जो भारत की सबसे लंबी नदी है। इसका उद्गम चेमायुंगडुंग हिमानी मानसरोवर के निकट से ही होता है। इसकी कुल लंबाई उनतीस सौ किलोमीटर है। गंगा नदी गंगा नदी तंत्र की नदी गंगा है, जिस, जिसका उद्गम गंगोत्री के निकट गोमुख से होता है। गंगा दो नदियों के संगम से मिलने के बाद इसका निर्माण होता है। इसे हमारे यूट्यूब चैनल पे अलग से एक वीडियो में बताया गया है, उसे वहाँ देख सकते हैं आप। इसकी कुल लंबाई 2525 किलोमीटर है। यह भारत के पाँच राज्यों से होकर प्रवाहित होती है, उत्तरा उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल। इसकी सर्वाधिक लंबाई उत्तर प्रदेश में है। यह उत्तर प्रदेश के 28 जिलों से होकर प्रवाहित होती है और सबसे कम लंबाई इसका झारखंड में है। आगे देखते हैं हम यमुना नदी, इसका उद्गम यमुनोत्री हिमानी से, जिसकी कुल लंबाई 1375 किलोमीटर है। आगे देखते हैं हम घाघरा नदी, इसका उद्गम है मनसातुंग हिमानी नेपाल से, इसकी कुल लंबाई 1080 किलोमीटर है। चंबल नदी, यह जानपा पहाड़ी महू से निकलती है, जिसकी लंबाई नौ सौ पैंसठ किलोमीटर है। आगे हम देखते हैं सोन नदी, यह अमरकंटक की पहाड़ी से मैकाल पर्वत से निकलती है, इसकी लंबाई 780 किलोमीटर है। आगे देखते हैं हम कोसी नदी, यह गोसाई धाम शिखर नेपाल से निकलती है, जिसकी लंबाई 730 किलोमीटर है। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, केवल आपको ये इंपॉर्टेंट रखना है कि किस नदी का उद्गम कहाँ से है। रामगंगा नैनीताल के समीप से निकलती है, इसकी लंबाई छः सौ छियानवे किलोमीटर है। दामोदर नदी टोरी छोटा नागपुर के पठार से निकलती है, जिसकी लंबाई पाँच सौ इकतालीस किलोमीटर है। बेतवा नदी विंध्यन पर्वत से निकलती है, जिसकी लंबाई 480 किलोमीटर है। गंडक नदी बृहत हिमालय नेपाल से निकलती है, इसकी लंबाई 425 किलोमीटर है। यहाँ पे आपको ब्रह्मपुत्र, गंगा, यमुना और दामोदर, इनके बारे में अच्छे से पढ़ लीजिए, एग्जाम में यही प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। आगे हम देखते हैं तो अगला प्रश्न है, गोदावरी नदी का उद्गम स्थल है। तो गोदावरी नदी का उद्गम स्थल पश्चिमी घाट पर्वत के नासिक के निकट है। सोन नदी का उद्गम स्थल तो यह अमरकंटक पठार में नर्मदा के उद्गम स्थल के निकट है, पीछे हम पढ़ चुके। वे नदी जो पूर्ववर्ती अपवाह तंत्र का निर्माण करती है, तो ब्रह्मपुत्र नदी है, सिंधु नदी है, सतलज नदी जो पूर्ववर्ती अपवाह तंत्र का निर्माण करती हैं। मंदाकिनी नदी जिस जो जल प्रवाह अथवा मुख्य नदी संबंधित है वह है, तो अलकनंदा की एक सहायक नदी है मंदाकिनी। इसे आप हमारे चैनल पर जाके और अच्छे से समझ सकते हैं बोर्ड पे। भारतीय नदियों के प्रमुख उद्गम क्षेत्र हिमालय, अरावली, पश्चिमी घाट, सतपुड़ा, मैकाल, महादेव पर्वत। इसमें दिया गया है भारतीय नदियों के प्रमुख उद्गम क्षेत्र क्या है, अर्थात भारत में जो नदी प्रवाहित होती है वह कहाँ से निकलती है सर्वाधिक, तो वह हिमालय से, अरावली से, पश्चिमी घाट से, सतपुड़ा पर्वत से, महादेव, मैकाल श्रेणी से अधिकतम नदी भारत में प्रवाहित होती है। आगे हम देखते हैं तो आगे है हिमालय से निकलने वाली नदियाँ अपवाह प्रतिरूप का निर्माण करती है। तो हिमालय से निकलने वाली नदियाँ पूर्ववर्ती अपवाह प्रतिरूप का निर्माण करती है। अब ये न, जैसे नदियों का कुछ प्रतिरूप होता है, जैसे आरी प्रतिरूप होता है, पूर्ववर्ती प्रतिरूप होता है, इस प्रकार कई प्रकार के प्रतिरूप होते हैं। इसे आप विस्तृत हमारे चैनल पर पढ़ सकते हैं। ताप्ती नदी का उद्गम स्थल है, तो ताप्ती नदी का उद्गम स्थल मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के, मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के मुतलई नामक स्थान से इसका उद्गम होता है। हिमालय को काटकर बहने वाली नदियां हैं, तो हिमालय को काटकर बहने वाली नदियां ब्रह्मपुत्र, सतलज और सिंधु नदी है, जो एक गार्ज का निर्माण करती है जिससे दर्रे बन जाते हैं। दामोदर नदी निकलती है तो ये छोटा नागपुर पठार से निकलती है। आगे देखते हैं सबसे अधिक नदी पथ परिवर्तन किया जाता है तो वह कोसी नदी का है। अर्थात कोसी नदी नदी पथ परिवर्तन मतलब ये है कि यह अपना रास्ता सर्वाधिक बदलती है। इसका कारण क्या है, यह ऊंचाई से निकलता है और काफ़ी वेग से चलता है, इसलिए यह कभी-कभी अपना रास्ता भटक जाता है और गांव के गांव ही बहा लिया, बहा ले जाता है। तो ये हो गया आपका अपवाह तंत्र। अपवाह तंत्र के बाद हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे भारत के प्रमुख झील। इस प्रकार हम भारत भूगोल सीरीज में आगे बढ़ते रहेंगे। जल्द ही मैं आपको लाइव बोर्ड पे पढ़ाऊंगा, जैसा कि मैंने पिछले सत्रह वीडियो से रोक दिया है, जल्द ही मैं उसे चालू करूंगा। इसे आप पढ़ते रहिए। और ये जो पीडीएफ है आप हमारे टेलीग्राम से E-Learning With Durgesh पे आप इसे मिल सकते हैं। आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ने के लिए बिना स्पेस के आप लिखिए दुर्गेश सर, दुर्गेश सर आप सर्च कर लीजिए बिना स्पेस के, वहाँ पे हमारा चैनल टेलीग्राम चैनल आएगा E-Learning With Durgesh, आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप यूट्यूब पर, इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक और अनअकैडमी पे भी हमें फॉलो कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय भारत।